khatron ke khiladi Top 8 contestants जो कि अभी विनर की रेस में आगे बढ़ रहे हैं। नंबर 1 nimrit kaur अहलूवालिया। निमृत khatron ke khiladi में अपने शानदार परफॉर्मेंस की वजह से अभी ट्रॉफी की ओर बढ़ रही हैं। अभी टिकट टू फिनाले के लास्ट एपिसोड के स्टंट में निमृत ने उसे 10 मिनट तक परफॉर्म किया है, जबकि सामने शालीन ने अबॉर्ट कर दिया था यही stunt. Number 2 shalin bhanot. Shalin khatron ke khiladi के एक स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट्स हैं जो कि विनर की रेस में आगे बढ़ रहे हैं। शालीन ने कुछ परफॉर्मेंस को छोड़कर नहीं, उन्होंने हर परफॉर्मेंस को एक नंबर परफॉर्म किया है। नंबर 3 niyati fatnani. नियति khatron ke khiladi की छोटा पैकेट बड़ा धमाका है, जो कि अपनी शानदार परफॉर्मेंस से विनर की रेस में आगे बढ़ रही हैं। नियति कहीं ना कहीं हाइट के डिसएडवांटेज की वजह से ये स्टंट को बहुत अच्छे से परफॉर्म नहीं कर पाती हैं। नंबर 4 abhishek kumar, जिनका शो में लक के साथ साथ हार्डवर्क भी आगे पहुंचा रहा है उन्हें विनर की रेस में। हालांकि स्टंट वाइज बात किया जाए तो अभिषेक ने एक हफ्ते तो परफॉर्म ही नहीं किया था, जिसमें वो सेफ हो गए थे, जिस वजह से उन्हें शो में नेपो किड के नाम से बुलाया जाता था। नंबर 5 krishna shroff, जो कि एक बार एलिमिनेट होने के बाद अपनी शानदार परफॉर्मेंस से इन्होंने बैकअप लिया है। कृष्णा एक अच्छी स्विमर है, जिस वजह से उन्हें पानी वाला स्टंट परफॉर्म करने में एक एडवांटेज मिल जाता है और इसीलिए वो पानी वाला स्टंट जीत भी जाती हैं। Number 6 sumona chakraborty. Sumona starting से ही अपने हार्डवर्क की वजह से शो में टिकी हुई हैं। सुमोना khatron ke khiladi की एक ऐसी कंटेस्टेंट है जो कि हर वीक एलिमिनेशन स्टंट परफॉर्म करती हैं। नंबर 7 gashmeer mahajani. गश्मीर khatron ke khiladi के एक ऐसे कंटेस्टेंट है जो कि हर स्टंट में अपना 100% देते हैं, फिर भी कहीं ना कहीं उनका लक उनका साथ नहीं देता है। लेकिन गश्मीर के परफॉर्मेंस की बात की जाए तो इन्होंने शो में बहुत से स्टंट ऐसे हैं जिसमें इन्होंने 110% दिया है और उस स्टंट को भी जीता है, और यही कारण है कि गश्मीर को शो के कंटेस्टेंट अपना टफ कॉम्पिटिटर मानते हैं। नंबर 8 करणवीर मेहरा। करणवीर khatron ke khiladi के सबसे स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट्स में से एक हैं, जिन्होंने शुरुआत से लेकर अभी तक एक एक स्टंट बहुत अच्छे से परफॉर्म किया है और उस स्टंट को जीता भी है इन्होंने, और उनका यही लक और हार्डवर्क की वजह से आज वो फाइनल में पहुंच गए हैं। करणवीर khatron ke khiladi के पहले फाइनलिस्ट बन गए हैं। सो फ्रेंड्स, आपको क्या लगता है कि इस बार khatron ke khiladi में ट्रॉफी कौन जीतने वाला है? हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।